आज की मैं जो बात शुरुआत करूंगा, अभी कुछ लोग सोशल मीडिया पर ये लिख रहे हैं कि आदर्श की बात होती है अक्सर कि कौन पार्टी आदर्शवादी है, और आम आदमी पार्टी का आपने जो इंट्रोडक्शन दिया कि बहुत एक अलग तरह की जो है करप्शन के खिलाफ लड़ने वाली पार्टी, एक आम आदमी की पार्टी, नाम इतना अच्छा कॉमन मैन से जुड़ता हुआ, कनेक्ट करता हुआ नाम आपको मिलता है और आप इस तरह के कारनामे करते हैं।
हम्म।
इनके तीसरे मंत्री हैं जो ये जेल गए हैं।
हम्म।
ओवरऑल की बात करूं तो चौथे मंत्री हैं, अगर पंजाब को भी मैं कर लूं तो शामिल इसमें।
हम्म।
केजरीवाल ने उनकी डिग्री चेक ही नहीं की, उन्होंने कहां से डिग्री लिया और उन्हें कानून मंत्री बना दिया। ये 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 वही आम आदमी पार्टी है जिन्होंने स्मृति ईरानी को एचआरडी मिनिस्ट्री देने पर मोदी को खूब गरियाया था कि पढ़ी लिखी नहीं है, लेकिन आप तो सुनते होंगे जब स्मृति ईरानी बोलती हैं हिंदी, इंग्लिश, इवन बंगाली, तीन चार भाषाओं में फ्लुएंसी के साथ बोलती है स्मृति ईरानी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उसका कोई शिक्षा से लेना देना नहीं कि आपकी डिग्री क्या है, लेकिन आप कानून मंत्री ऐसे आदमी को बना रहे हैं जिसने नॉर्थ ईस्ट की किसी ऐसी यूनिवर्सिटी से <laughs> कानून की डिग्री ली कि जब वहां पर सीबीआई की और बाकी टीमें जांच करने के लिए पहुंची तो पता लगा उसका ऑफिस ही नहीं मिला।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्हें कुछ स्पेशलिस्ट जो डिग्रियां, कुछ डिप्लोमे, डिप्लोमा वगैरह किए हुए थे, मुझे लगता नहीं शायद, मुझे नहीं जान पड़ता कि भागलपुर से क्या किया था उन्होंने, लेकिन वहां पे असम में भी उनका एक जगह पे टीम गई थी जांच के लिए और वहां उसका दफ्तर ही नहीं मिला था।
हम्म। ठीक।
तो ऐसे तो इनके कानून मंत्री थे। और आज मैं बताऊं आपको कि उस शख्स को ये पार्टी से निकाल चुके हैं, जितेंद्र तोमर को, और उसकी पत्नी अभी भी विधायक है आम आदमी पार्टी की।
हम्म, हम्म। हम्म।
ये बैकडोर से काम सारे करते रहते हैं।
हम्म।
सत्येंद्र जैन इतना बड़ा चीट, इतना बड़ा फ्रॉड कि सारा, सारी दिल्ली कोरोना काल में हमने, हमें पता है ऑफिस में हम किस तरीके से हमने काम किया है आकर, और उस दौरान ये सत्येंद्र जैन किस काम में लगा हुआ था, अपनी बेटी, अपने दामाद, फलाना ढिकाना, सबको स्वास्थ्य विभाग के सारे ठेके, बेड लाने हैं और आईसीयू यूनिट लानी है, सब चीज में ये पैसे खा रहे थे। और भगवान ने इनको सजा दी। कैसे? ये खुद कोरोना के शिक-, कोरोना के शिकार हुए, ये गजनी बन गए, कोरोना के शिकार हुए, कोरोना शिकार हुए तो ये अपना इलाज कराने के लिए अपने वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल से निकलकर मैक्स जैसे घटिया हॉस्पिटल में गए।
याददाश्त चली गई ना सर।
मैक्स जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जिनकी एक बड़ी रेपुटेशन है पूरे इंडिया में, बड़े-बड़े उनके हॉस्पिटल्स हैं।
बताइए। हम्म।
अभी इन्हें अपना प्लाज्मा चेंज कराना था तो गए वहां, वहां पे चले गए। तो इन्हें कर्मों की सजा मिल रही है जब ये तिहाड़ जेल में गए। सत्येंद्र जैन आप सब जानते ही हैं, मैं तो हमेशा इन्हें गजनी ही कहता हूं अपने शोज में जब भी इनकी जिक्र होता है कि ये गजनी बन गए वहां पे। तो ये इनके कारनामे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और फिर अभी देखिए पंजाब में रिसेंटली क्या हुआ, Bhagwant Mann की सरकार बनती है, एक महीने के अंदर ही हेल्थ मिनिस्टर कमीशन मांगने लगता है सारे ठेकेदारों से, एक महीने के अंदर ही।
<laughs>
उसे तो शायद इस बात का यकीन ही नहीं था कि Bhagwant Mann की सरकार पांच साल चलेगी, अभी लूट लो जो भी है शुरुआत में ही। और खुद Bhagwant Mann उसे Arrest कराते हैं, कहते हैं कि ये भ्रष्टाचार हमारे यहाँ जीरो टॉलरेंस है, फलना ढिमका है।
हम्म। हम्म।
अरे भाई उस आदमी की छवि पहले देख तो लो जिसको आप टिकट दे रहे हो।
हम्म।
पहले तो इन्होंने अंधाधुंध टिकट बांटे, अब तो फिर भी सुधर गए हैं, बहुत अंधाधुंध इन्होंने टिकट बांटे हैं।
हम्म।
लेकिन मनीष सिसोदिया पे आते हैं। मनीष सिसोदिया से वास्तव में किसी को उम्मीद नहीं थी, और मैं मीडिया पर्सन हूं और मनीष सिसोदिया मीडिया पर्सन है, आप जानते भी होंगे। जी, जी news से उन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत की थी कभी, और बहुत सारे पत्रकार मित्र जो हैं हमारे कॉमन फ्रेंड हैं, हम लोग मिलते रहे हैं पहले भी।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
मनीष सिसोदिया से मैं कभी फेस टू फेस नहीं मिला, क्योंकि जब मैं दिल्ली में आया तो वो राजनीति में आ चुके थे, अन्ना आंदोलन हो चुका था। लेकिन मनीष सिसोदिया ने जो सबसे बड़ा गुण सिखाया केजरीवाल को, वो ये सिखाया कि कितना भी, कितना भी भ्रष्टाचार करते रहो, जमकर पैसा कमाते रहो, कुछ भी करते रहो, लेकिन मीडिया को मैनेज करके चलो, मीडिया को साथ लेकर चलो।
हम्म। मैनेज कर लो। हम्म।
मैंने इस पर एक शो भी किया था, हमारे एक वरिष्ठ पत्रकार ने ब्रजेश सिंह जी, वो मेरे शो पर आए थे एक बार, उसके बारे में हमने किया था।
हम्म, हम्म।
दिल्ली में किसी माइका लाल, किसी अखबार की हिम्मत नहीं है एक लाइन केजरीवाल के खिलाफ लिख दे। आज की भी रिपोर्टिंग आप उठाकर देख लें, उसमें कुछ नहीं है, केवल ये है कि ये ये इन पे आरोप हैं, ये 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 जेल में गए और उसके बाद ऐसे ऐसे हो गया, ऐसे ऐसे हुआ, और आम आदमी पार्टी ने क्या कहा, बीजेपी ने क्या कहा, जो एक रूटीन टाइप के पत्रकार, उन्हें यह दिखाना है कि देखिए खबर तो छोड़ नहीं सकते, बड़ी खबर है, एक शिक्षा मंत्री, एक डिप्टी सीएम गिरफ्तार हो रहा है कहीं का, तो उसे खबर को तो मिस नहीं किया जा सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कवरेज की तो होड़ रहती है कि किसी ने एक पेज छापा, किसी ने दो पेज छापा, लेकिन उसमें कहीं भी कोई ऐसी हार्ड हिटिंग स्टोरी मैंने नहीं देखी कि वो ये बताए कि वास्तव में इन्होंने किया क्या था, इनके ऊपर आरोप क्या है, उनको भी डिटेलिंग में नहीं गए, चार चार लाइनें छाप के सबने अलग कर दिया। जबकि आपने जैसे शुरू में ही कहा कि ये सात सात बार इन्होंने मोबाइल बदले, सातों बार आपने सही कहा कि इन्होंने आईफोन रखे।
हम्म।
वो एक फिल्म आई थी ना उरी, परेश रावल हर फोन तोड़ते थे, तो ये परेश रावल से ही शायद ये प्रेरित हुए और इस दौरान ये उसको तोड़ते रहे तोड़ते रहे।
हाँ।
आप बताइए कि एक शराब की पॉलिसी आपने बनाई और वो पॉलिसी एक बनी थी 2021 से 2022 के बीच की, और 2021 और 22 के बीच का दौर पता क्या है आपको?
हम्म। ठीक।
कोविड से ग्रसित थी दिल्ली पूरी की पूरी उस समय।
हम्म।
तो इन्होंने, इन मौका परस्तों ने आपदा में अवसर जो ढूँढने वाली बात होती है, उन्होंने शराब माफियाओं ने कहा कि साहब सारे लोग घरों में हैं, कोविड में, लॉकडाउन में बंद हैं और दारू पीने के लिए तरसे जा रहे हैं। आपको याद होगा कि जब लॉकडाउन खुला था दिल्ली में पहली बार, जब लगभग एक महीने के बाद खुला था 2020 में, जब फर्स्ट उसमें जब छूट मिली थी, सबसे पहले दिल्ली में शराब के ठेके खुले थे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और उस समय जो है अरविंद केजरीवाल की एक बहुत अच्छी, बहुत ही दिलचस्प एक ऑफर आई थी। उन्होंने कहा था कि शराब पीने के लिए लाइन में लगने की जरूरत नहीं है, आप हम हम आपको ऑनलाइन डिलीवरी देंगे ऐप के थ्रू, अमेजन और फ्लिपकार्ट की तरह।
हम्म। अच्छा।
बस आपको ये करना है कि ये क्यूआर कोड स्कैन करना है, अपना एड्रेस डालना है, शराब आपके घर पहुंच जाएगी।
हम्म।
हालांकि इस बात को लेकर आपत्ति हुई, केंद्र सरकार ने आपत्ति की थी, होम मिनिस्ट्री से इन्हें चिट्ठी गई कि दिमाग ठीक ठिकाने रखो अपने और ये एक नई परंपरा इस देश में मत शुरू करो, वरना फ्लिपकार्ट अमेजन कल को सब पे शराब ही बिकेगी और कुछ नहीं बिकेगा।
हम्म।
कौन जाएगा ठेकों पे, कौन लाइन लगाएगा भाई जब सबको घर में मिलने लगेगी, बताइए आप।
सही बात।
तो उस समय इन्होंने एक ऐसी पॉलिसी बनाई, इनको सपोर्ट कहां से मिली? केसीआर से।
हम्म।
शराब की जितनी भी, लिक्वर की जितनी भी पॉलिसीज इस देश में तय होती हैं, दक्षिण भारत से तय होती हैं।
हम्म।
तो शराब लॉबी ने इन्हें खुद एक प्रपोजल दिया।
हम्म।
शराब लॉबी ने यह कहा कि साहब आप ये क्या पॉलिसी बना के बैठे हो, ये तो कमाने का समय आ गया है, अब आप कमाओ।
हाँ जी।
हाँ, हर हर प्रदेश में क्या है, आपने देखा होगा बिहार में तो खैर शराबबंदी है, यूपी में या दूसरे स्टेट्स हैं जो, वहां पर क्या होते हैं, सरकार आबकारी नीति के तहत खुद ही सर, सरकारी ठेके होते हैं सब जगह, सरकार खुद ठेके छोड़ती है और वो सरकार उस पर कंट्रोल रखती है एक्साइज डिपार्टमेंट के माध्यम से।
हम्म। जी जी जी।
इन्होंने क्या कहा कि वो जो आबकारी नीति इन्होंने बदली उसमें सारा प्राइवेट ठेकेदारों को दे दिया, सारा का सारा, कि आप ही सेल करेंगे।
हम्म।
ठेकेदारों ने कहा कि हम आपको जबरदस्त कमीशन देंगे, एक साल में ही हम आपको तर कर देंगे, इतना माल देंगे आपको।
हम्म।
और कमीशन तय हुआ कि जो पहले पर बोतल पे पांच प्रतिशत था उसे बारह प्रतिशत कर दिया इन्होंने। उस, उसमें देखने के लिए ऐसा लगा कि सरकार ने अपना हिस्सा घटा दिया, कि सरकार ने अपना शेयर कम कर दिया।
हम्म।
लेकिन शराब के धंधे में शराब सरकार अपना शेयर क्यों कम कर रही है, आप बताइए।
हम्म। हम्म।
सरकार को तो अपना शेयर कम नहीं करना चाहिए। सरकार तो, सारी सरकारें टैक्स शराब पर इसलिए ज्यादा बढ़ाती हैं जिससे कि रेवेन्यू ज्यादा आए, और आप आप उन प्राइवेट वालों को दे दे रहे हो और पांच से बारह परसेंट उनका कमीशन कर दे रहे हो।
ले हम्म।
रिटेलर कमाने का, और रिटेल ने तो कमाल ही कर दिया। शराब के जो रिटेलर थे प्राइवेट वाले, वो उन्होंने तो कमाल ही कर दिया। उन्होंने कहा कि एक बोतल पे एक फ्री। आपने कभी सुना कहीं शराब के साथ एक बोतल फ्री? ऐसे मीडिया की बात जैसे मैंने शुरू में भी कहा था कि किसी की हिम्मत नहीं है कि एक लाइन इनके खिलाफ लिख दे।
जी जी।
आशुतोष जो है, जब वो आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए थे और चांदनी चौक सीट से चुनाव लड़े थे हर्षवर्धन के सामने, डॉक्टर हर्षवर्धन के सामने, और हार गए थे, तो उनके बाद उन्हें सबसे पहला काम यही दिया गया था अरविंद केजरीवाल ने यह कहा था उनसे कि भाई अब ये बताओ कि ये तो सब हो गया हमने, जनता तो अब आ गई है हमारे बहकावे में, तो अब हमें ये बताओ कि आगे काम कैसे चलाना है।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो जिसे कहते हैं ना घर का भेदी लंका ढाए, पत्रकारिता को किस तरीके से कब्जे में किया जाता है, किस तरीके से उन पर नियंत्रण रखना है, ये आशुतोष सिखा के गया इन्हें।
हम्म।
आशुतोष ने कहा कि आपसे विज्ञापन दो जितने भी आप दे सकते हो और उस विज्ञापन के सामने सब खामोश हो जाएंगे।
हम्म।
आपने कहा ना कि गिरफ्तारी का, गिरफ्तारी गिरफ्तारी केजरीवाल की हिम्मत नहीं है किसी की करा दे।
हम्म।
दिल्ली पुलिस उनके नीति नियंत्रण में है नहीं, कोई ऐसी उनके पास ताकत है नहीं, क्योंकि इन्होंने सभी को मैनेज किया।
ठीक।
शुरू शुरू में आपको बताऊं कि टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप इनके कब्जे में नहीं आया था, क्योंकि टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप एक बहुत बड़ा ग्रुप है, आप जानते हैं, देश का सबसे बड़ा ग्रुप मैं उसी को मानता हूं।
अच्छा। हम्म हम्म।
अप्रोच और उसकी रिपोर्टिंग, उसकी प्रिंटिंग क्वालिटी, इन सब चीजों को देखें, दर्शकों जो उसके रीडर्स हैं उनके लिए सबसे अच्छी ऑफर्स उसके पास होती हैं।
हम्म।
तो उन्होंने शुरू शुरू में वो उनके कब्जे में नहीं आए, और खासतौर से टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप का जो अखबार है द इकोनॉमिक्स टाइम्स, वो अक्सर क्रैकिंग स्टोरी छापता है।
हम्म।
इकोनॉमिक्स टाइम्स कहने के लिए तो आर्थिक मामलों का अखबार है, लेकिन उस पर दो और तीन नंबर का जो पेज होता है वो पॉलिटिकल, प्योर पॉलिटिक्स के नाम, और उसकी स्टोरीज बहुत आउटस्टैंडिंग और बहुत ही बढ़िया होती है।
हम्म। हाँ। हम्म।
हम जैसे जो यूट्यूबर्स हैं जो दूसरे स्टेट्स के बारे में इतना नहीं जानते, वो अक्सर उन चीजों को हम लोग रीड करते हैं और उसमें से निकालने की कोशिश करते हैं चीजें। जैसे मेघालय के, त्रिपुरा के, नॉर्थ ईस्ट के चुनाव पे बड़ी अच्छी कवरेज आई, तो वो नहीं मान रहा था, वो लगातार आम आदमी पार्टी वालों को एक्सपोज कर रहा था, स्टोरी भी लिखा रहा था।
मेरे पास बिल्कुल। अच्छा।
लेकिन अरविंद केजरीवाल ने बाकी के अखबारों में जो मेन राइवलरी है दिल्ली में, टाइम्स ऑफ इंडिया और हिंदुस्तान टाइम्स के बीच में है, हिंदुस्तान टाइम्स दावा करता है कि हम नंबर वन है, लेकिन हिंदुस्तान टाइम्स केवल पेपर पे नंबर वन है, आप फील्ड में जाओगे तो टाइम्स ऑफ इंडिया ही आपको ज्यादा मिलेगा पूरी दिल्ली में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने क्या काम किया कि हिंदुस्तान टाइम्स ने कॉम्प्रोमाइज कर लिया, बिरला जी ने, जो शोभना भरती आप देखती हैं उसे बिरला जी की बेटी, उन्होंने कॉम्प्रोमाइज कर लिया।
अच्छा। ठीक। हाँ, ठीक।
और उसके बाद हिंदुस्तान टाइम्स जो है उसने बाकायदा अपने दो तीन रिपोर्टर आम आदमी पार्टी की कवरेज के लिए डिप्यूट कर दिए कि साहब आपको आम आदमी पार्टी की कवरेज ही करनी, वो उनकी कवरेज में लग गए।
हम्म। हम्म।
तो फिर क्या होता है कि जब आपका राइवल अखबार आम आदमी पार्टी से डेढ़ सौ करोड़ रुपए जनरेट करता है, विज्ञापन का रेवेन्यू जनरेट करता है, तो आपकी जो राइवल अखबार है जैसे कि टाइम्स ऑफ इंडिया है, तो उसकी मार्केटिंग टीम का दबाव बनता है एडिटोरियल टीम पे।
हम्म।
मार्केटिंग टीम कहती है कि साहब हम टारगेट पूरे नहीं कर सकते क्योंकि डेढ़ सौ करोड़ का जो मार्जिन आम आदमी पार्टी का आ रहा है वो हमारे पास नहीं आ रहा है, हमें विज्ञापन उसके नहीं मिल रहे हैं, हमें उन्होंने बैन कर दिया है, हम उसके खिलाफ खबरें छाप रहे हैं। तो इस तरीके से इन्होंने one by one, one by one सबको कैप्चर कर लिया।
हम्म।
और आज की तारीख में जो दिल्ली सेक्रेटरीट है जहां पर केजरीवाल बैठते हैं, वहीं पे एक पूरी टीम है। और आपको बता दूं उस टीम के जो लीडर हैं वो झा साहब हैं, एक नाम नहीं बताऊंगा, मेरे साथ काम कर चुके हैं, झा साहब हैं वो, और दैनिक जागरण में रहे हैं पहले, वो उस टीम को हेड करते हैं और 15-20 लोगों की टीम उनके साथ वहां पर बैठती है।
हम्म। हम्म।
और वो दिन भर यही देखते हैं कि किस चैनल पर हमारी पार्टी के बारे में क्या चल रहा है, किस अखबार ने आज क्या छापा। इवन जो है वो उससे इंचेस में नाप लेते हैं कि आज हमारी कवरेज किस अखबार में कितनी बड़ी है। बाकायदा हर एक का रजिस्टर मेंटेन है हर अखबार का। तो इतने दबाव में दिल्ली का मीडिया वाला क्या करे, रेवेन्यू को छोड़ नहीं सकते आप।
हम्म, हम्म,
ये एक बहुत बड़ा सच है पत्रकारिता में। आज ये बात कहते हैं कि पत्रकार लोग ये कहते हैं कि पत्रकारिता एक मिशन है, लेकिन ये पत्रकारिता मिशन है, ये जो कहावतें बनी थी ये आजादी के समय बनी थी, जब वास्तव में पत्रकारिता एक मिशन था और आजादी सबका एक ही मिशन था कि अंग्रेजों को भगाना है।
हाँ।
अब इसके बाद व्यवसायीकरण हुआ है चीजों का। आज हर अखबार को अपने यहाँ काम कर रहे एक हजार लोगों की तनख्वाह निकालनी है, अपने जो प्रिंटिंग कॉस्ट है वो निकालनी है, चैनल वालों को अपने जो टेक्निकल स्टाफ है उनको सैलरी देनी है, सोशल मीडिया की टीम को सैलरी देनी है। बहुत सारे खर्चे होते हैं जिनको आपको बहुत से ऐसे खर्चे होते हैं जिनसे आपको कुछ रिफंड नहीं मिलता, मजबूरी है। अब कोई भी कुछ भी कहता रहे कि साहब ये अखबार वाले बिक गए हैं फलाना, ये सब मजबूरी है, इस, इससे आप बाहर नहीं निकल सकते। तो मुझे लगता है कि मीडिया उस उस तरह की रिपोर्टिंग अब किसी की, किसी भी राजनीतिक दल के खिलाफ करने की हिम्मत नहीं जुटा पाता है। अब आप आम आदमी पार्टी को भी छोड़ दीजिए, बाकी को भी देख लीजिए कि आप उसे कहें कि ये साहब खोज परख पत्रकारिता है, कल को उसे कहने लगेंगे इसे कि ये फला पार्टी का आप आम आदमी पार्टी के खिलाफ लिखोगे तो उसे बीजेपी के एजेंट बता देंगे, आप बीजेपी के समर्थन में लिखोगे तो आपको बीजेपी का एजेंट बता देंगे, कांग्रेस वालों के खिलाफ छापोगे तो आप बीजेपी के एजेंट बन जाओगे।
हम्म।
तो पत्रकार तो फंसता ही है, किसी भी तरफ से फंसेगा ही। तो पत्रकार नहीं लिख सकते इनके खिलाफ। हमारा हम और आप जैसे यूट्यूबर ही कह सकते हैं बेबाक तरीके से अपनी बात। तो सिसोदिया अभी जेल में रहेंगे। मैंने तो दो हफ्ते पहले ही वीडियो बना दिया था और उसमें मैंने बता दिया था कि इनका जेल जाना तय है, ये बचेंगे नहीं।
हम्म।
जब इन, जब एफआईआर दर्ज हुई थी मनीष सिसोदिया सीन में नहीं थे इस मामले में, शराब घोटाले में, उस समय वो सीन में नहीं थे, जांच चल रही थी।
हम्म। हम्म।
जब जांच आई तो एक शख्स था दिनेश अरोड़ा, शराब का बड़ा कारोबारी है, और मनीष सिसोदिया को सारी डीलिंग्स वही शख्स करा रहा था।
जी जी। हम्म। अच्छा।
उसको तोड़ा है सीबीआई ने और उसे कहा है कि तुम सरकारी गवाह बनो।
ओ।
उसी ने सारी पोल खोली है इनकी। और देखिए इसमें एक बात और बताऊं मैं, कायदे से तो जाना तो जेल अरविंद केजरीवाल का भी बनता है, नहीं मैं बताता हूं उसका भी बनता है, लेकिन उस बंदे ने काम किया किया है, वो कितना शातिर आदमी है।
हम्म। हम्म।
शीला दीक्षित भी जब चीफ मिनिस्टर रही हैं, कुछ डिपार्टमेंट्स जो है अपने पास रखती थी, होम मिनिस्ट्री रखती थी, फाइनेंस डिपार्टमेंट कुछ अपने पास रखती थी, क्योंकि दिल्ली में आप पांच या छह से ज्यादा मंत्री नहीं बना सकते, छोटी विधानसभा है यहाँ पे।
हम्म। हम्म।
तो लेकिन अरविंद केजरीवाल पहले चीफ मिनिस्टर ना जिनके पास किसी डिपार्टमेंट का ज़िम्मेदारी नहीं है। इवन आप किसी भी स्टेट में जाइए, जैसे योगी आदित्यनाथ ने क्या भाई होम मिनिस्ट्री में, ये होम मिनिस्ट्री तो चीफ मिनिस्टर ज़्यादातर अपने पास रखते हैं, इन्होंने वो भी नहीं रखा, कुछ नहीं रखा, सब दूसरों पे दे दिया कि तू साइन कर, तू मर, मुझे कोई मतलब नहीं है इस बात से।
सही बात।
तो ऑन पेपर तो अरविंद केजरीवाल फंसेंगे नहीं।
हम्म। हम्म।
अब अगर उनको इस तरीके से नाम ले लिया जाए या कुछ ऐसी मनीष सिसोदिया कल सरकारी गवाह बन जाए तो कुछ कहा नहीं जा सकता। आपको मैं बताऊं कि सत्रह पिछले साल सत्ताईस या सत्रह अक्टूबर की बात है, जब पहली बार ये सिसोदिया गए थे सीबीआई के दफ्तर में, बड़ा एक जबरदस्त वहां पर सीन हुआ था।
हम्म।
ये दूसरी बार ही गए हैं।
हम्म।
जब ये रात में गए थे वहां पे और रात में निकल रहे थे, तो जैसे ही ये बाहर निकले तो सबको पता था कि ये मीडिया से इंटरेक्शन करेंगे।
हम्म हम्म। हम्म।
मीडिया वाले इंतजार कर रहे थे, ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के बाद की बात है ये लगभग।
हम्म।
तो जैसे ही ये बाहर निकले तो वो जो आतिशी मार्लेना क्या है, भागी भागी आई और ऐसे एक पर्ची लेके आई और वो ऐसे मनीष सिसोदिया के हाथ में दे दी।
मार लो ना। हम्म।
मनीष सिसोदिया ने वो पर्ची ऐसे पढ़ी, अपनी जेब में डाल ली और जैसे ही वो मीडिया के पास आए तो उन्होंने क्या कहा कि साहब बीजेपी ने मुझे ऑफर दी है कि आप डिप्टी सीएम बन जाओ और अपने समर्थक विधायकों को लेकर हमारी तरफ आ जाओ और मुझे यहाँ पर अधिकारियों के मार्फत वो जो है ऑफर पहुंचाई गई है कि वरना आपको अंदर पहुंचा देंगे।
हम्म। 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 हम्म।
कितना बड़ा झूठ जो आम आदमी पार्टी के कट्टर समर्थक है, उन्होंने भी सोशल मीडिया पर लिख दिया कि भाई बस बस करो, झूठ बोलने की हद करो। मनीष सिसोदिया तो एक पपेट है, मनीष सिसोदिया को तो जो कहोगे वो बोल देगा।
हम्म।
मनीष सिसोदिया को वो पर्ची दे दी गई कि आपको ये कहना है। अब उस वो खबर केवल उसी दिन छपी, ज्यादातर अखबारों ने तो उस बात को, उसके बयान को छापा ही नहीं, सुना ही नहीं कि ये मनीष सिसोदिया क्या कह रहा है, क्योंकि उस पर कोई यकीन नहीं कर सकता कि एक दो पत्रकारों ने ये पूछा कि आप बताओ को सीबीआई के उस अधिकारी का नाम बताओ आप हमें जिसने आपको ये ऑफर दी है कि साहब आपको डिप्टी सीएम बना देंगे या सीएम बना देंगे यहाँ का, आप उसका नाम बताओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
गोल कुछ नहीं, गाड़ी गाड़ी में बैठे और अपना चले गए। तो ये तो आम आदमी पार्टी जो है ये तो आम आदमी के सेंटिमेंट्स के साथ खिलवाड़ कर रही है भाई। दिल्ली में इन्होंने बर्बाद कर दिया है और दिल्ली में अभी ये जाएगी नहीं।
कर जाएगी।
पंजाब में तो आप आज ही चुनाव करा लो तो इनकी 50 परसेंट सीटें चली जाएंगी अभी का भी।
जी।
पंजाब में तो इतनी हालत खराब हो चुकी है क्योंकि पंजाब का आदमी समझ चुका है कि भाई हमने हमारे से गलती हो गई है, हमने जो है गलती कर दी है।
ट्रैप। हाँ, हाँ।
लेकिन दिल्ली में जहां पे बिहार का आदमी, उड़ीसा का आदमी, यूपी का आदमी, पंजाब का आदमी, तमिलनाडु का आदमी आके नौकरी कर रहा है, मजदूरी कर रहा है, छोटे छोटे काम कर रहा है, उसके लिए पाँच सौ रुपए की बिजली फ्री हो जाना, पाँच सौ रुपए का पानी फ्री हो जाना, डीटीसी में भी सफर फ्री हो जाना, ये बहुत मायने रखता है।
हम्म। हम्म।
तो ये अरविंद केजरीवाल अभी यहाँ रहेगा और वहां पर अभी देखना, अभी कुछ कारनामे और पंजाब में भी होने जा रहे हैं। अभी ये रुकने वाला नहीं है।
अच्छा।
अमृतपाल वाला जो मामला है उठ, उठ गया है अमृतपाल वाला मामला।
हम्म।
और आज एक उसने खबर छाप दी है, इंडियन एक्सप्रेस ने फ्रंट पेज पर खबर छापी है कि जो पंजाब पुलिस के एक सीनियर अधिकारी ने भी जो डीजीपीज की मीटिंग हुई थी उसमें जब पंजाब को लेकर प्रेजेंटेशन अपना दिया था तो उसमें साफ तौर पर कहा कि अमृतपाल एक थ्रेट के रूप में उभर रहा है।
जी। हम्म। हम्म।
होम मिनिस्ट्री के सामने प्रेजेंटेशन हुई थी, अमित शाह उस मीटिंग में मौजूद थे।
ओह। चलिए।
छपी है आज पहले पेज पे, एक्सक्लूसिव खबर है इंडियन एक्सप्रेस। आम आदमी पार्टी को जो कैडर मिला है सारा वामपंथियों से मिला है।
हम्म बिल्कुल।
इस इस आम आदमी पार्टी में कितने लोग हैं जो बीजेपी या कांग्रेस छोड़ के गए, बताओ आप, कौन है?
सही बात है।
आम आदमी पार्टी के कितने पार्षद और वो सब बीजेपी में आ रहे हैं, कांग्रेस में भी गए हैं, जबकि कांग्रेस को दिल्ली में कोई पूछ नहीं रहा है।
हम्म।
लेकिन आप ये बताओ कि बीजेपी का कोई एक बड़ा लीडर का बया गया हो टूट के, बताओ।
हम्म।
इनका तो सारा कैडर जो है जेएनयू, वहां से पढ़े लिखे लोग, और ये जो साउथ दिल्ली के लोग हैं जो मोदी के दुश्मन हैं, जितने भी लेफ्टिस्ट हैं, वहां रोज जाम छलकाते हैं रात को बैठ के, ये तो सब लोग इन इन लोगों की सपोर्ट है, इन्हीं लोगों ने गाइड किया है। इनकी जो आर्थिक नीतियां हैं वो जेएनयू के इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर तय करते हैं।
एग्जैक्टली।
अभी बजट आना है दिल्ली का, और ये एक हफ्ते पहले पेशी होनी थी मनीष सिसोदिया की।
हम्म हम्म। लेकिन।
नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।